हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग? Nifty की नई तेज़ी से आप लोग बहुत खुश होंगे। मैंने यस्टरडे बोला था आप लोगों की Nifty की रैली कंटिन्यू रहेगी और इक्कीस हज़ार आ सकता है और आज आ गया। आज की डेट क्या है आप नोट डाउन कर लो, सिक्स दिसंबर। मैंने जितने वीडियो बनाए हैं जिसमें भी डेट बताई है उसके बाद का जो भी हाल हुआ है वो आपको पता है, ठीक है। और स्टॉक के रिटर्न्स भी आपने देख लिए, मैंने कॉन्कर बताया, एल एन टी बताया, मैंने आ, इतने सारे स्टॉक्स बताए मुझे खुद याद नहीं है, तो वो सब छोड़ो। अभी आगे क्या हो सकता है वो देखो। मैंने जो भी प्रोबेबिलिटी बताई थी आपको पॉसिबिलिटीज़ के बेस पे, उस पर काम हो रहा है। तो अभी जो डेटा फिल्टर करके रखे हैं मैंने, उसके ऊपर कुछ स्टॉक्स हैं जिसको मैं आपको डीप एनालाइज करके बताऊंगा। तो उसमें सबसे पहला जो स्टॉक है H D F C bank, ठीक है, एक लार्ज कैप स्टॉक है और डिलीवरी बेस्ड बाइंग कंटिन्यूसली बढ़ता जा रहा है, उसमें एफ आई आई बुलिश हो गए हैं। अभी ऐसे स्टॉक्स जिस पे बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस है मुझे और आगे आने वाले टाइम में आपको डीप में बिल्कुल भी मिस ना करना चाहिए। पहला जो स्टॉक है उसमें स्टॉक है वो H D F C bank है। H D F C bank का स्प्लिट होने के बाद का मैं स्ट्रक्चर बता देता हूँ। मैंने ट्रेंड लाइन ड्रॉ की है, तो वहाँ यहाँ से अभी एक्सपेक्टेड स्विंग कितना मिल सकता है, one twenty eight point eighty rupees का मिल सकता है, seven point eight five percentage का गेन अभी भी बाकी है। उसके बाद का चार्ट शायद फ्लो के बाद इंटैक्ट होगा, बट फिलहाल के लिए H D F C bank एक रडार में बैठा हुआ है। तो ये अगर बढ़ा तो Nifty का बढ़ना भी लाजमी है, क्योंकि ये एक लार्ज कैप है और वेटेज बहुत ज़्यादा है इसका, ठीक है। तो पहला हो गया H D F C bank. तो एक सपोर्ट रेजिस्टेंस और ट्रेंड लाइन ड्रॉ करने के बाद का ये चार्ट है। तो मुझे लग रहा है seven point eight five percent अभी तक की एक पॉसिबिलिटी है जो हायर ट्रेंड में मिल सकता है, क्योंकि Nifty ऑल टाइम पे है, हाई पे, ये ऑल टाइम हाई पे नहीं है। अभी दूसरा जो स्टॉक है उसके बारे में बात करेंगे, I D F C first bank. तो I D F C first bank भी लार्ज कैप है, बट इसका मोमेंटम ऊपर से नीचे आया था, उसके बाद धीरे धीरे करके ऊपर जा रहा है। तो डेली टाइम फ्रेम पे एक डब्ल्यू पैटर्न बना है, ठीक है। तो डबल बॉटम पैटर्न भी बोल सकते हो, डब्ल्यू पैटर्न भी बोल सकते हो। तो ये एक स्टॉक है, मोमेंटम बेस्ड बाइंग के लिए आप इसको ऐड कर सकते हो आने वाले टाइम के लिए, ठीक है। दूसरा स्टॉक, और अभी जो चल रहा है वो नाइन्टी पॉइंट फोर्टी के आजू बाजू चल रहा है, तो यहाँ से एक्सपेक्टेड सेवन पॉइंट नाइन रुपीज़ का है। उसके बाद का स्विंग आपको एक सौ तीन, एक सौ चार तक का दिख सकता है। तो ये स्टॉक बिल्कुल मिस नहीं करना चाहिए, ठीक है। अभी तीसरा स्टॉक जो है उसके बारे में बात करेंगे, जिसमें एक अच्छा क्रॉसओवर दिख रहा है मुझे, कोटक महिंद्रा बैंक। ये बार बार डाउन आ रहा है, बट एक संकेत है कि बार बार रिवर्स भी हो रहा है। तो यहाँ पे जो स्टॉक है इसके अंदर आपको अच्छा रिवर्सल दिख सकता है। तो आपको कोटक बैंक बाय करना है, बट एक छोटे मोमेंटम के लिए, उसके बाद बड़ा मोमेंटम शुरू होगा उन्नीस सौ रुपये के बाद। तो अभी जो छोटा मोमेंटम है उससे अच्छे पैसे मिलेंगे आपको। तो अभी एक्सपेक्टेड स्विंग चार सौ ग्यारह रुपये तक का है।
बहुत बड़ा है, मतलब बाईस टका। आप इसका पचास परसेंट कर दो, शायद दो सौ रुपये आपको मिल जाए नियर बाई टर्म में, शॉर्ट टू लॉन्ग टर्म के लिए। तो अगर लॉन्ग टर्म के लिए तो चार सौ रुपये एक्सपेक्ट कर सकते हो। अभी लॉन्ग टर्म का मतलब है तीन, ट्रेडर्स के लिए लॉन्ग टर्म क्या होता है, ट्रेडर्स के लिए एक साल दो साल लॉन्ग टर्म होता है। Actually long term above five years होता है इन्वेस्टर्स के लिए। तो जो शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर्स है उसके लिए दो से तीन साल, ठीक है। बट अभी ट्रेडर्स के लिए आपको मिलेगा इसमें एक्सपर्ट जो है सौ से डेढ़ सौ रुपये का इमीडिएट बेसिस पे एक डेढ़ महीने के अंदर, या तो पंद्रह बीस दिन या तो बीस दिन के अंदर। तो ये चार्ट मैं आपके सामने रख रहा हूँ, अब इसमें से थोड़ा इंसाइट्स ले लेना। मुझे लग रहा है यहाँ से बाईस point twenty two point thirty five percent का स्कोप दिख सकता है, ठीक है। उसके बाद आ, इसमें मैंने ट्रिपल बॉटम भी एनालाइज किया और डबल बॉटम भी एनालाइज किया। उसके बाद का स्विंग है, एक डब्ल्यू पैटर्न का फॉर्मेशन है, एक हुक पैटर्न का फॉर्मेशन भी है कुछ इस तरीके से, तो वो भी हम देख सकते हो। चलो अभी आगे चलते हैं। IT stocks previous day मैंने कहा था, उस उस दिन नहीं चला, बट मोमेंटम बिल्डअप हो रहा था, वो दिखता है सब कुछ स्ट्रक्चर। आप ज़्यादा स्क्रीन को देते हो तो आपको समझ में आता है कि मोमेंटम कहाँ पे बिल्डअप हो रहा है। तो यहाँ पे कुछ स्टॉक हैं जिसको आपको बिल्कुल भी मिस ना करना चाहिए। आपको एक तरीका बताता हूँ, यहाँ पे आपको एक बंच बना देना है वॉच लिस्ट, जिसके ऊपर आप कोई भी डीप आता है इन स्टॉक को बाई करो और थोड़े टाइम के लिए छोड़ दो तो आपको एक अच्छा रिटर्न मिलेगा। तो एक एच सी एल टेक है, विप्रो आपने मिस कर दिया, बट विप्रो में अभी भी मोमेंटम इंटैक्ट है। कोई भी डीप आता है उसको छोड़ो मत, एक दो महीने के लिए आपको बहुत अच्छा रिटर्न मिलेगा विप्रो में, ठीक है। तो एच सी एल टेक का चार्ट राउंडिंग बॉटम चार्ट बन रहा है, डेली टाइम फ्रेम पे आप देख सकते हो, कप पूरा कप फॉर्मेशन है, ठीक है। तो राउंडिंग बॉटम का फॉर्मेशन है, अब इसमें बाइंग कर सकते हो। चार्ट आपके सामने बहुत ही क्लियर दिखेगा, डेली टाइम फ्रेम पे जाके देखना तो थोड़ा आइडिया आएगा भाई तेरह सौ तीस रुपये ट्रेड कर रहा है और यहाँ से आपको मिनिमम चार टका का रिटर्न एक्सपेक्टेड है पॉसिबिलिटीज़ के बेसिस पे टेक्निकल फॉर्म्स में, ठीक है। अभी चलते हैं इन्फोसिस के चार्ट पे। इन्फोसिस में भी डब्ल्यू पैटर्न का फॉर्मेशन है और बहुत ही अच्छा पैटर्न डेवलप हो रहा है। देखो कोई भी स्टॉक का स्ट्रेट लाइन में ऊपर जाता है, there is a doubt कि स्ट्रेट लाइन में नीचे भी आएगा, बट अगर कोई स्टॉक ऐसे ऐसे करके जाता है it give you very clear vision. तो यहाँ पे मुझे लग रहा है आपको इसको बाय करना चाहिए इन्फोसिस को। तो इन्फोसिस का जो चार्ट है वो बहुत ही क्लियर दिख रहा है मेरे को, आपको इसको बाय करना चाहिए और थोड़े टाइम के लिए छोड़ देना चाहिए। तो आपको जितने भी स्टॉक बताए हैं उसका लिस्ट बनाओ, उसके ऊपर लग जाओ। तो इन्फोसिस का चार्ट है, डब्ल्यू पैटर्न के फॉर्मेशन में बहुत ही अच्छा स्विंग दिखाने की कोशिश कर रहा है। अभी आगे चलते हैं, इन्फोसिस के चार्ट के बाद एक और स्टॉक है विप्रो। विप्रो में भी सेम फॉर्मेशन है और उसको भी आपको मिस नहीं करना चाहिए। तो विप्रो को अगर एच सी एल टेक को विप्रो मिस नहीं करना है, विप्रो को मिस नहीं करना है, इन टी सी एस को थोड़े टाइम के लिए मैं छोड़ दूंगा क्योंकि पता नहीं उसके अंदर ये बोनस वाला कुछ सीन है ना, बाईबैक वाला, तो शायद उसके लिए कुछ पेनिट्रेशन दिख सकता है। और टेक महिंद्रा अभी फॉर्मेशन बन रहा है, अगर आपको विप्रो का चार्ट देखना है तो विप्रो का चार्ट भी देख सकते हो। विप्रो का चार्ट बहुत ही बढ़िया बना हुआ है, उसके अंदर भी सेम फॉर्मेशन है और मैंने आपको जहाँ पे हिंट दिया था वहाँ से तो बहुत अच्छा रिटर्न आपको ऑलरेडी मिल चुका है। तो एज अ ट्रेडर अभी आपके पास अभी भी चार रुपये का एक इमीडिएट इमीडिएट स्कोप है।
उसके बाद का जो स्विंग रहेगा वो रहेगा 443 का। तो ये एक कुछ फॉर्मेशन बन के निकल रहे हैं, तो आपको ये ऐड करना है तो विप्रो को भी ऐड कर सकते हो। ओवरऑल ओवरऑल देखा जाए तो आपको विप्रो और IT के स्टॉक्स में अच्छा खासा बुलिश ट्रेंड दिख सकता है और टेक महिंद्रा में एक 10 परसेंट का स्पार्क दिख सकता है। तो ओवरऑल मैंने जितने स्टॉक बताए उसका चार्ट मैं आप लोगों को शेयर कर दूंगा और ये फ्लो कुछ मुझे दिख रहे हैं उस हिसाब से आप इसको ऐड कर सकते हो। तो 129 उसके बाद 473, मतलब 129 473 नहीं, 129 रुपीज़ का यहाँ से स्विंग दिख सकता है करंट प्राइस से, मतलब जिसको 10 परसेंट बोल रहे हैं, और हायर एंड में 475 35 परसेंट का। बट इतना तो मैं बुलिश नहीं हूँ था ज़्यादा, बट आपको सौ डेढ़ सौ रुपये यहाँ से मिल सकते हैं एक से दो महीने के अंदर। तो IT stocks ने अभी रैली शुरू की है, बैंकिंग स्टॉक ने अभी रैली शुरू की है, भले इक्कीस हज़ार nifty आ गई है supported by auto stocks and other components financial service sectors के, बट अभी IT में रैली बाकी है और बैंकिंग के लार्ज कैप स्टॉक्स में रैली बाकी है, ठीक है। तो बने रहिए ऐसे ही यूजफुल इंसाइट्स के लिए। nifty में रैली इंटैक्ट है, ज़्यादा से ज़्यादा डाउन साइड कहाँ तक का है, बीस हज़ार चार सौ पचास, और पहले जो सपोर्ट था उन्नीस हज़ार चार सौ पचास पे, तभी मैं हज़ार पॉइंट ऊपर आ गया हूँ और आप बुलिश रह सकते हो। Bank nifty में पचास हज़ार तक का आप टारगेट रख सकते हो, Bank nifty के चार्ट्स के अंदर दिख रहा है क्लियर क्लियर, और ज़्यादा से ज़्यादा उसमें डीप आएगा 500 से 700 पॉइंट, ठीक है। आज आपने देखा जिसने भी बेचा उसको अच्छी खासी मार पड़ी और बाद में रिकवरी मिल गई। तो ऐसे यूजफुल इंसाइट्स के लिए जुड़े रहें। Thank you very much, bye bye and stay tuned.